हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। वैसे तो चाइना और US के बीच में रिलेशंस खराब ही रहते हैं और 2013 के बाद जब से चाइना के प्रेसिडेंट बने हैं शी जिन, तब से रिलेशंस और भी खराब हुए हैं, या कह सकते हैं कि रॉक बॉटम पे पहुंच गया है। इसी में आगे बढ़ते हुए government ऑफ US ने एक बिल पास किया है जहां पे वो ये चाहते हैं कि ByteDance या तो TikTok को US की किसी कंपनी को बेच दे, और अगर ऐसा नहीं होता है तो government ऑफ US TikTok को अपने देश में बैन कर देगी। अब ये सुन के काफी छोटा सा एक न्यूज लगता है कि government ऑफ इंडिया ने भी तो बैन किया TikTok को, तो इसमें कौन सी बड़ी चीज है। इस वीडियो में हम कुछ पॉइंट्स को जानेंगे। भले ये न्यूज चाइना और US से संबंधित है, लेकिन ग्लोबलाइजेशन में किसी भी देश में या किसी भी एक कोने में कोई इंसिडेंट होता है तो उसका असर तकरीबन हर कोने में पड़ता है। इस वीडियो में हम US और चाइना के ट्रेड वॉर के बारे में कुछ और भी जानेंगे, मगर आगे बढ़ने से पहले आपको मेरा एफर्ट पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो वो भी आप मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। अब दो देशों के बीच में अगर हम रिलेशंस को डिस्कस करते हैं तो ये अपने आप में बहुत बड़ा एक मुद्दा हो जाता है, जिसके बारे में आप कौन सी पॉइंट्स को टच करना चाहेंगे और कौन सी पॉइंट्स को आप अवॉइड करेंगे, ये अपने आप में एक काफी बड़ा चैलेंज हो जाता है। लेकिन फिर भी कुछ ऐसे पॉइंट्स होते हैं जो आपको हर जगह कॉमन मिलेंगे। वो ये है कि जितना यूएसए डिपेंडेंट है चाइना के ऊपर, उतना ही डिपेंडेंट चाइना भी है US के ऊपर। तो इसका एक और मतलब होता है कि रिलेशंस जितने भी खराब हो जाए चाइना और US के बीच में, फिर भी ये लोग एक बैकडोर कम्युनिकेशन का चैनल हर वक्त खोल के रखेंगे ताकि रिलेशन एक हद के बाद और खराब ना हो। ये आज का ही आर्टिकल है, ये Antony Blinken, secretary of state US government, ये चाइना पहुंच गए हैं। क्यों? क्योंकि ये डायरेक्टली वहां के जो डिप्लोमेट्स हैं उनसे बात करेंगे और कोशिश करेंगे कि रिलेशंस एक हद के बाद खराब ना हो। ये वही US है, किसी भी थर्ड कंट्री को ये वेपन्स सप्लाई तो करेगा, लेकिन ये कभी भी किसी भी वॉर को अपने देश में नहीं लड़ेगा। और उसके बाद अगर सामने वाला देश स्ट्रांग रहेगा तो US कभी भी उससे एक हद के बाद अपने रिश्ते को खराब नहीं करेगा। तो ये बात हमें एज एन इंडियन अपने दिमाग में बिठा लेना चाहिए। अब क्योंकि US भी वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का हिस्सा है और चाइना भी वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का हिस्सा है, तो इसमें बहुत सारे क्लॉज हैं। उसके हिसाब से अगर किसी भी देश का एक कंपनी अगर किसी दूसरे देश में ऑपरेट करता है और वहां पे अगर ऑपरेटिंग देश में उसके साथ फेयर प्रैक्टिसेस नहीं होते हैं तो वो कंपनी कोर्ट जाके केस कर सकता है। क्योंकि government ऑफ US ने ये बिल पास किया है जहां पे पॉसिबिलिटी काफी हाई है कि TikTok को बैन कर दिया जाएगा, तो TikTok के तरफ से ये ऑफिशियल स्टेटमेंट आया जहां पे वो ये कह रहे हैं कि US के द्वारा ये जो पॉसिबल बैन होने वाला है ये कंप्लीट तरीके से unconstitutional है। अब ऐसा क्यों कहा गया? तो सबसे पहले हम समझते हैं कि आखिर में बिल क्या है। ध्यान रखिएगा ये अब तक बिल है, एक्ट नहीं बना है। पॉसिबिलिटी ऑलमोस्ट 100% है कि ये बिल एक्ट बन जाएगा, जैसे ही इस बिल के ऊपर प्रेसिडेंट जो बाइडेन साइन कर देंगे, ये ऑटोमेटिकली बिल से एक्ट में कन्वर्ट हो जाएगा। अब जब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने TikTok को भारत में बैन किया था तो उसके पीछे भी एक रीजन बताया गया था, वो था नेशनल सिक्योरिटी। अब गवर्नमेंट ऑफ US ने भी एग्जैक्टली यही कहा कि नेशनल सिक्योरिटी की वजह से TikTok को बैन किया जा रहा है। अब अगर हम इसी न्यूज को बहुत ही न्यूट्रल तरीके से रह के देखें और सोचें तो इसमें कहीं से कोई दो राय नहीं है कि गवर्नमेंट ऑफ चाइना भी US के ऊपर नजर रखते हैं और गवर्नमेंट ऑफ US भी नजर रखते हैं और दोनों एक दूसरे के ऊपर हाईली डिपेंडेंट भी हैं। अगर आप 2023 का डेटा निकाल के देखेंगे बायलैटरल ट्रेड का, तो लगभग कुछ 575 बिलियन अमेरिकन डॉलर्स का ट्रेड हुआ है दोनों देशों के बीच में। ये बताता है कि US के पास भी कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है एक्सेप्ट चाइना, और चाइना के पास भी इतना बड़ा कस्टमर नहीं है। तो कहीं ना कहीं दोनों देशों को एक दूसरे से थ्रेट भी है और इन दोनों को एक दूसरे का जरूरत भी है। उससे भी शॉकिंग बात जो है वो ये है कि हर तीन में से दो आदमी US में TikTok पे है। अब इसका क्या मतलब होता है, तो इस चीज को हम थोड़े से भारत के पर्सपेक्टिव से देखते हैं। जो पर्सनली मैंने ऑब्जर्व किया है वो ये किया है कि अगर आप किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर जाके किसी भी एक रिलीजन के बारे में कुछ नेगेटिव कमेंट करते हैं तो उसके बाद बहुत सारे कमेंट्स आने शुरू हो जाते हैं। कुछ लोग उस कमेंट के फेवर में रहते हैं और कुछ लोग उस कमेंट के अपोज में रहते हैं। कहने का मतलब है कि जो जिस रिलीजन का है वो टू द मैक्सिमम एक्सटेंट जाके उस रिलीजन को डिफेंड करता है और जो उस रिलीजन का नहीं है वो टू द मैक्सिमम एक्सटेंट जाके उस रिलीजन को अब्यूज करता है। इस बीच हम ये भूल जाते हैं कि हो सकता है जो यूजर है या जो कमेंट कर रहा हो ये किसी तीसरे देश में बैठा हो और ये जो हमारे दुश्मन देश है या जिनसे हमारे रिलेशंस अच्छे नहीं है, हो सकता है कि वो हमारे देश में इस तरीके से कमेंट करके हमारे देश का माहौल खराब करने का प्रयास किया जा रहा है। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक बहुत ही अच्छा प्लेटफॉर्म बन चुका है आज के डेट में, जिसके बारे में हम कह सकते हैं कि उस देश के जो लोग हैं, उस देश के जो यूथ हैं, वो क्या सोचते हैं, क्या करते हैं, क्या चाहते हैं, उसको एनालाइज करने का एक बहुत ही बेहतरीन प्लेटफॉर्म बन चुका है। अब इस चीज को आप थोड़ा सा US के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, जहां पे हर तीन में से दो लोग अगर TikTok यूज कर रहा है तो हमें क्या लगता है कि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे जाके कमेंट करना, अपने विचार को एक्सप्रेस करने से हम बहुत कूल बन जाएंगे। रियलिटी ये होता है कि कमेंट करना, स्टेटमेंट पास करना और उसी चीज को रियल लाइफ में एग्जीक्यूट करना बहुत अलग चीज होता है। अब क्योंकि अगर किसी भी देश का तीन में से दो आदमी अगर किसी एक प्लेटफॉर्म पे है और खास करके वो प्लेटफॉर्म आपके दुश्मन देश का है, तो कहीं ना कहीं आपको ये संदेह, ये शक तो रहेगा ही कि आपके देश में वो किसी भी तरीके से आपके सरकार के खिलाफ कोई प्रोपेगेंडा तो रन नहीं कर रहा। तो कुछ ऐसा ही डाउट कह लें या कुछ हद तक यकीन है गवर्नमेंट ऑफ US को, जिसके कारण गवर्नमेंट ऑफ US को ये बिल लाना पड़ा, जहां पे वो बहुत ही साफ-साफ कह रहे हैं कि या तो आपको TikTok को बेच देना है और अगर आप नहीं बेचते हैं तो नौ महीने के अंदर ही TikTok US में बैन हो जाएगा। लेकिन वहीं पे बहुत सारे जो लॉ एक्सपर्ट्स हैं, यानी, यानी कि जो बिजनेस में जिनकी अच्छी जानकारी है वो ये कहते हैं कि ये गवर्नमेंट ऑफ US के लिए इतना आसान नहीं होने वाला है कि वो TikTok को US में बैन करवा दें। अब क्योंकि कोर्ट में प्रोसीडिंग्स चलेंगे, बहुत सारे आपको फैक्ट्स एंड फिगर्स को प्रेजेंट करने पड़ेंगे, तो पॉसिबिलिटी काफी हाई है कि ये चीज थोड़ा सा लंबा खींचे और कहीं ना कहीं ये US government के खिलाफ चले जाए। बीते कुछ सालों में सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक बिजनेस प्लेटफॉर्म की तरह उभर के आया है, जहां पे लोग अपने बिजनेस को प्रमोट करते हैं, लोग एडवर्टीजमेंट करते हैं अपने बिजनेस का, अपने काम का, तो कहीं ना कहीं वो एक बहुत बड़ा सोर्स ऑफ रेवेन्यू बना है। इसी बीच TikTok के बॉस मिस्टर च्यू का स्टेटमेंट आता है जहां पे वो ये कहते हैं कि वो और उनकी कंपनी काफी कॉन्फिडेंट है और उन्हें पता है कि कोर्ट उन्हें ही सपोर्ट करेगा। कहने का मतलब है क्योंकि TikTok की तरफ से कोई भी गलती नहीं की गई है, तो इसीलिए जो नियम कानून कहता है वो ये कहता है कि कहीं से भी TikTok को कोई परेशानी नहीं होने वाला है। उसके बाद जब अभी मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ 25 तारीख की रात में, तो बहुत सारे ऐसे यूथ हैं जो जो बाइडेन के अगेंस्ट स्टेटमेंट दे रहे हैं और उसके बाद वो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म TikTok पे बहुत सारे वीडियोस अपलोड कर रहे हैं जहां पे वो अपनी नाराजगी को व्यक्त कर रहे हैं। अब अगर आप देखेंगे तो जो TikTok के जो बॉस है वो एक वीडियो पोस्ट करते हैं जहां पे वो ये कहते हैं US के यूजर्स से, यानी कि वहां के लोगों से, कि आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा या किस तरीके से जिंदगी आपका TikTok बदल दिया है। कहने का मतलब है कि ये इन अ वे US के यूजर्स को प्लेटफॉर्म पे लाने का एक बहुत ही अच्छा तरीका है और किसी भी देश के लिए जब उसी देश के लोग अपनी सरकार के खिलाफ जब स्टेटमेंट देते हैं तो वो मोमेंट काफी क्रिटिकल हो जाता है। उसके बाद US में इसी साल चुनाव है जहां पे प्रेसिडेंट जो बाइडेन चाहते हैं कि वो दोबारा से प्रेसिडेंट बन के आए। सो US में क्या है ना कि दो चीजों का जो इस्तेमाल होता है वो काफी होता है। एक तो होता है डेमोक्रेसी वर्ड का, दूसरा होता है फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन स्पीच का। तो एग्जैक्टली इन्हीं दो शब्दों में से एक शब्द का इस्तेमाल किया गया है, क्योंकि TikTok एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है जहां पे आप अपनी बातों को एक्सप्रेस कर सकते हैं, कह सकते हैं। तो इसी चीज का फायदा उठाते हुए TikTok अपने यूजर से कहते हैं कि ये बैन सिर्फ TikTok के ऊपर नहीं है, बल्कि ये बैन आपके फ्रीडम ऑफ स्पीच पे है, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन पे है। उसके बाद TikTok के द्वारा ये कहा गया है कि डेटा को सिक्योर करने के लिए TikTok ने बिलियंस ऑफ डॉलर्स खर्च किए हैं और इनके हिसाब से किसी भी तरीके से TikTok के जो यूजर्स है इनका डेटा के साथ मिसयूज नहीं होता है या नहीं हो सकता है। सो नॉर्मली क्या होता है ना कि किसी भी देश में जो 15 साल से लेके ऑलमोस्ट जो 30 साल तक के एज ग्रुप के जो लोग होते हैं, इनके तेवर काफी बगावती होते हैं। ये फैक्ट एंड फिगर्स को कम देखते हैं और इनको लगता है कि जो इनके विचार हैं वो विचार सबसे ज्यादा अच्छे हैं और उसी विचार को सभी लोगों को मानना चाहिए। तो अगर हम इस वीडियो को कंक्लूड करें तो एक चीज तो हमें समझ में आता है कि चाहे US में TikTok के ऊपर बैन लगे या ना लगे, ये तो बात की बात है, लेकिन एज एन इंडियन हमें भी इस बात पे फोकस करना चाहिए। अगर चाइना TikTok जैसा कोई सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म या एप्लीकेशन बना सकता है तो हम क्यों नहीं बना सकते हैं? ये कुछ सवाल है जो हमें पूछने पड़ेंगे। क्यों US और चाइना आज भी चाह के अपने रिलेशंस को एक हद के बाद खराब नहीं करना चाहेंगे, क्योंकि दोनों एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट हैं। हमें ये सवाल पूछना पड़ेगा कि कौन सा ऐसा देश है जो हमारे ऊपर इस हद तक डिपेंडेंट है। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, good bye.